Hi guys, this is Bharti and welcome to my channel Dream Maths। और हम डिस्कस करने वाले हैं कि कैसे होंगे आप लोगों के online exams. अगर online exams हुए हैं, जो कि 90% चांसेस हैं कि आप लोगों के online exams होंगे, तो हम डिस्कस करेंगे कि अगर online exams होते हैं तो कैसे आप लोगों को क्वेश्चन पेपर मिलेगा, आपने आंसर शीट्स कैसे लिखने हैं, उसमें क्या कंडीशंस हैं, आंसर शीट्स आपके तक कैसे पहुंचेंगी जिसमें आपको आंसर लिखने हैं, कैसे आप सबमिट करोगे उन आंसर शीट्स को, बहुत अच्छे से डिस्कस करेंगे। देखो, जो online exams हैं वो दो वेज से हो सकते हैं। फर्स्ट वे है एमसीक्यू फॉर्म, ठीक है। कुछ यूनिवर्सिटीज़ में ये ऐसे होता है, जैसे सीयू हो गई, कि जहाँ पर आपको एक लिंक दिया जाता है या फिर उनकी जो ऐप है वहाँ के थ्रू, उसके थ्रू आपको एक एमसीक्यू फॉर्म में आपको क्वेश्चन पेपर मिलेगा। आपने वो अटेम्प्ट करना है with in the time limit और आपका वो क्वेश्चंस हो जाएंगे और आपने वो अटेम्प्ट करने हैं, that's it, आप ऐसे पेपर दोगे, ठीक है। सेकेंड फॉर्म जो बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ लेती हैं, that is kuk हो गया, ptu हो गया, वो क्या करती हैं, आप लोगों से आंसर्स लिखवाती हैं एंड then उनकी पीडीएफ फॉर्म आपको सेंड करनी होती है और वो फिर आपके मार्क्स आपको मिलते हैं। तो आज हम kuk का अगर डिस्कस करेंगे बिल्कुल डिटेल में कि अगर आपके online exams होते हैं तो कैसे होंगे। मैं कैसे डिस्कस कर रही हूँ, देखो जनवरी में जिन बच्चों के kuk के बच्चों के online exams हुए हैं उनके लिए इंस्ट्रक्शंस आई हैं, मैं आपको बहुत अच्छे से वो बता रही हूँ कि अगर आपके online exams होते हैं तो इसमें ज़्यादा चेंजेस नहीं आएंगे, थोड़े बहुत चेंजेस होंगे। उस टाइम जो आपकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगी वो भी मैं आपके साथ डिस्कस करूँगी, पर आपका एक बार माइंडसेट हो जाएगा कि अगर आपके online exams हुए तो कैसे होंगे। करें डिस्कस? हाँ जी, चलिए। ये नोटिस था कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी का उन स्टूडेंट्स के लिए जिनके जनवरी में एग्जाम्स होने थे, ठीक है, दिसंबर या जनवरी 2021 में। इनके ब्लेंडेड मोड में हुए हैं, तो जो इंस्ट्रक्शंस इनके लिए हैं, अगर आपके भी online exams होते हैं तो यही सेम इंस्ट्रक्शंस लेंगी, हार्डली कोई चेंज आएगा। तो इनकी इंस्ट्रक्शंस को ध्यान से पढ़ेंगे, आपका एक माइंडसेट हो जाएगा कि आप लोगों के पेपर भी ऐसे होंगे, ठीक है। चलिए हम स्टार्ट करेंगे फोर्थ पॉइंट से, जो हमारे लिए मेन है। ध्यान से वर्ड टू वर्ड पढ़ेंगे, फिर मैं आपको सम अप करके सारी चीज़ें भी बताऊंगी, ठीक है। कहते हैं the question paper will be sent to the chairperson, directors, principal through email at 9:45 AM in the morning and 1:15 PM in the evening. इनका पेपर था 10 बजे। अगर इनका पेपर 10 बजे है तो इनको 9:45 AM पे कॉलेजेस को आपके पेपर मिल जाएगा वाया ईमेल। It means आप लोगों के पेपर कितने बजे हैं, 9:30 पे। मीन्स आपके कॉलेज में जो ईमेल के थ्रू पेपर है वो कितने बजे आ जाएंगे, 9:15 AM पे वो पेपर्स पहुंच जाएंगे। मतलब जितने बजे बच्चों के पेपर हैं, यूनिवर्सिटी जो है कॉलेज में वो क्वेश्चन पेपर 15 मिनट पहले कॉलेज में वो सेंड कर देगी वह ईमेल, चाहे प्रिंसिपल को सेंड कर रहे हैं, जो भी उनका हेड है वहाँ पे प्रिंसिपल या हेड को वो क्वेश्चन पेपर 15 मिनट पहले मिल जाएंगे। आप लोगों तक कैसे पहुंचेंगे अभी देखते हैं। And the chairperson, director, principal will send the questions paper to the concern student using different electronic modes timely as per schedule of examination. मतलब आपको यूनिवर्सिटी से एक पेपर नहीं आएगा, यूनिवर्सिटी वाले कॉलेज में भेजेंगे, कॉलेज से आपको पेपर मिलेगा। तो आपको ये डरने की जरूरत नहीं है कि हमें पेपर मिलेगा कैसे, यूनिवर्सिटी कैसे सेंड करेगी। यूनिवर्सिटी कॉलेज को पेपर देगी क्वेश्चन पेपर, और कॉलेज वाले आपको क्वेश्चन पेपर वो देंगे, ठीक है। वो पेपर आपको कैसे मिलेंगे देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट देखो क्या कह रहे हैं, the chairperson, directors, principal will ensure that invigilation during the online examination through Google Meet और WhatsApp is made by the teachers. ऐसे नहीं आपको क्वेश्चन पेपर पकड़ा दिया, आप घर पे बैठे हो पेपर लिख रहे हो, नहीं, आपके लिए एक ड्यूटी लगेगी टीचर्स की, जहाँ पे जैसे आपके स्कूल्स में, कॉलेजेस में लगती है कि आप पेपर दे रहे हो, टीचर राउंड पे है, देख रही है टीचर एक रूम में, ऐसे ही आपके चाहे गूगल मीट के थ्रू चाहे व्हाट्सएप के थ्रू टीचर्स की ड्यूटीज लगाई जाएगी। जब आप पेपर दे रहे हो तो वो आपका ध्यान रखे कि आप पेपर कैसे दे रहे हो। The chairperson, director, principal will ensure that the duties with regard to proctoring invigilation are assigned to teachers equally as per the requirements. इसका आपका कुछ लेना देना नहीं है, बस टीचर्स की ड्यूटीज लगेंगी जब आप पेपर दे रहे होंगे। ऐसे नहीं कि आप पेपर दे रहे हो तो आपको कोई देखने वाला नहीं है, तो आपके ऊपर भी टीचर्स की ड्यूटी लगेंगी, ठीक है। आगे देखो, the chairperson, director, principal will prepare a Google form and share the link of the same with the candidates for uploading of the answer books. आपको क्या होगा, जब आपने पेपर दे दिया, उनकी पीडीएफ आप बनाओगे तो उसके लिए आपको गूगल फॉर्म का लिंक दिया जाएगा, जिसके थ्रू आप अपना क्वेश्चन पेपर जो है क्या कर पाओगे, सबमिट कर पाओगे। A demo in this regard will be given to chairperson, director, principal through online mode. तो ये जो इसका डेमो है कि कैसे आपको मिलेगा, टीचर्स कैसे आपके पेपर ले पाएंगे with the help of the Google form, ये पहले टीचर्स को सिखाया जाएगा, फिर वो टीचर आपको बताएंगे और आप ये काम कर पाओगे कि पीडीएफ बना के कॉलेज में with the help of Google form या आप पीडीएफ उनको पहुंचा पाओ, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट क्या कहता है, the candidate will be required to attempt 75% marks paper. ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जब लास्ट टाइम ऑनलाइन पेपर हुए थे तो बच्चों को सिर्फ 50% करना था, लेकिन अब इस बार से 75% बच्चे को अटेम्प्ट करना है पेपर। मीन्स उसको अगर 80 मार्क्स का पेपर मिल रहा है तो उसको 60 मार्क्स का ही पेपर अटेम्प्ट करना है, पूरा 80 मार्क्स का क्वेश्चन अटेम्प्ट करने की जरूरत नहीं है। तो आपके पास चॉइस और ज़्यादा बढ़ गई, ठीक है। आगे देखो क्या कह रहे हैं, आगे कह रहे हैं however the student shall ensure that he she has attempted answers carrying 75% of the marks. Means जो उसने क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं वो 75% में 60 मार्क्स ही करने हैं, इससे ज़्यादा करने की जरूरत नहीं है। The time allowed will be 3 this, इसका मतलब क्या है, आपको कितना टाइम मिलेगा, 3 आवर्स 15 मिनट्स आपको टाइमिंग मिलेंगे। 75% आपको पेपर अटेम्प्ट करना है और 3 आवर्स 15 मिनट्स टोटल मिलेंगे, जिसमें आपको अभी आएगा आगे कि आपको जिसमें आपको क्वेश्चन पेपर डाउनलोड भी करना है, आंसर्स लिखने भी हैं, पीडीएफ भी बनानी है और आपने सेंड भी करनी है। टोटल टाइम आपको थ्री आवर्स फिफ्टीन मिनट्स मिलेंगे। क्वेश्चन पेपर डाउनलोड भी करना है, आपने उसमें क्या करना है, आंसर्स भी लिखने हैं और उसकी पीडीएफ बना के भी सेंड करनी है। सारा काम कितने में करना है, थ्री आवर्स फिफ्टीन मिनट्स। क्लियर है चीज़? आगे देखो क्या कह रहा है, आगे बोल रहा है that is, वो इनका टेन ए एम से स्टार्ट था पेपर, आप लोगों के नाइन थर्टी है, तो नाइन थर्टी से कितना हुआ, that will be twelve forty five, ठीक है ना। Nine thirty to twelve thirty three hours मैं लिख देती हूँ, नाइन थर्टी से ट्वेल्व फोर्टी फाइव तक मीन्स आपको पेपर खत्म करना होगा अगर आप लोगों के online exams होते हैं। इतने में आपने पीडीएफ बना के सेंड भी कर देना, मतलब पूरा काम करना है, सिर्फ पेपर नहीं करना, पेपर लिख के उसकी पीडीएफ बना के सेंड कर देनी है ट्वेल्व फोर्टी फाइव से पहले पहले, ठीक है। आगे देखिए नेक्स्ट देखो क्या लिख रहा है, for examination including time of downloading भी इसी में है क्वेश्चन पेपर, ठीक है। Answer book to be concern chairperson through Google form, इसमें आपके पास डाउनलोडिंग ऑफ क्वेश्चन पेपर और आपने पीडीएफ बनाना दोनों इंक्लूड है, ये मैंने आपको बता दिया, ठीक है। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्या कह रहे हैं, the candidate will receive the question paper from the chairperson that is through electronic mode and will solve the question paper. वो किसी भी थ्रू आपको पहुंचा सकते हैं क्वेश्चन पेपर, वो डिपेंड करता है कॉलेज वाले कैसे पहुंचाएंगे, आपको प्रिंसिपल से ही मिलेगा, मीन्स यूनिवर्सिटी से डायरेक्ट नहीं आ रहा, यूनिवर्सिटी वाले पहले कॉलेज में और कॉलेज से आपको पेपर मिल जाएगा इलेक्ट्रॉनिक मोड से घर बैठे बैठे, ठीक है। आगे देखो क्या कह रहा है, आपने क्या करना है, will solve the question paper from the remote location. Remote location का मतलब है कि जहां आपका घर है, जहां आप रहते हो, वहां बैठ के आपने सॉल्व करना है question paper on A four size paper in his her own hand writing. किसी से पेपर नहीं लिखवाना कि ऑनलाइन हो रहा है, घर बैठे किसी से भी लिखवा लो, अपनी हैंड राइटिंग में आपने क्वेश्चन पेपर पूरा सॉल्व करना है। And maximum page limit would be preferably twenty, कि आपने ट्वेंटी से ज़्यादा जो है पेजेस नहीं यूज़ करने, ठीक है। The student will attempt question in serial number, आपने सीरियल नंबर में क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है, ये नहीं आपने जैसे मान लो आपने एट्टी में से सिक्सटी मार्क्स का अटेम्प्ट करना है ना, अब आपने फर्स्ट करना है, सेकंड करना है, मान लो थर्ड नहीं करना तो आपने थर्ड नहीं करना तो सीधा उसके बाद फोर्थ लिखिए, लेकिन ऐसे नहीं पहले फोर्थ हो रहा है फिर थर्ड हो रहा है फिर यहाँ पे वन आ गया, यहाँ पे टू आ गया, ये नहीं रहना चाहिए। आप वन कर रहे हो, टू कर रहे हो, थ्री नहीं करना कोई बात नहीं, आगे फोर करो, लेकिन सीरियल ऑर्डर में होने चाहिए क्वेश्चंस, ठीक है। आगे देखिए क्या कह रहे हैं, बहुत आराम से ध्यान सुनो। अगर online exams हुए तो आपके ऐसे ही होंगे, ज़्यादा चेंजेस नहीं आएंगे, वो भी मैं शेयर करूंगी जब आपकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगी, ठीक है। तो student will attempt question in serial number हो गया ये। आगे and will write the question number in the centre of the page so that the question number attempted is clearly visible. मतलब आप कोई भी क्वेश्चन अटेम्प्ट करो, for example question number three, तो आपने सेंटर में लिखना है क्वेश्चन नंबर थ्री। तो जो भी क्वेश्चन आप अटेम्प्ट करो क्वेश्चन नंबर थ्री ए, तो आपने बिल्कुल सेंटर में लिखना है। हम कैसे लिखते हैं वैसे तो साइड में लिखते हैं ना क्वेश्चन नंबर थ्री, फिर उसका हम लिखते हैं, सोल्यूशन करना शुरू करते हैं। इन क्वेश्चन इन पेपर्स में आपने इन्हें सेंटर में लिखना है, ठीक है। आगे देखिए क्या कहते हैं, आगे कह रहे थे candidate will also mark page number on the answer book. हर एक शीट पे आपने पेज नंबर जरूर मार्क करना है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ऑन the first page, जो आपका फर्स्ट पेज होगा उसमें ये सारी चीजें आपके पास होंगी। अब ध्यान से सुनो, आपको ये जो शीट्स हैं जिसके फ्रंट पेज पे लिखा हुआ है, आपको Website पे भी मिल जाएगा kuk के, नहीं तो ये जो पीडीएफ है इनकी, जो आपको सैंपल के लिए दी जाती है, कॉलेज वाले प्रोवाइड कर देते हैं, आप इनके प्रिंट आउट्स भी ले सकते हो शीट्स के, नहीं तो आपको मार्केट में भी पैकेट्स बने बनाए मिल जाते हैं, आप खरीद सकते हो, ठीक है, बहुत ईजिली। ये फर्स्ट पेज पे ऐसे लिखा होता है, बाकी पेज सिंपल होते हैं, लाइंस लगी होती हैं और कुछ भी उसमें ऐसा नहीं होता कि ऐसे हर पेज पे होगा, ये सिर्फ फर्स्ट पेज पे आपको सब कुछ फिल करना होता है, ठीक है, जैसे आप नॉर्मली करते हो। अब यूनिवर्सिटी रोल नंबर लिखोगे जो आपको मिलेगा, name of student, name of the paper, total number of pages means twenty pages maximum है, लेकिन आपने सोलह यूज़ किए हैं, पंद्रह यूज़ किए हैं, वो आप यहाँ पे लिखोगे। सिग्नेचर ऑफ द स्टूडेंट अपने साइन करोगे, इन वर्ड्स में लिखोगे, ठीक है, क्या रोल नंबर, क्लास सेमेस्टर कौन सा है, कोड ऑफ पेपर आपके क्वेश्चन पेपर पे होगा, एंड डेट ऑफ एग्जाम, आपके किस डेट को एग्जाम है, ये सब आपने फिल करना है, ठीक है। फिर उसके बाद क्या है, नेक्स्ट देखो, the candidate will write the above information. ये तो आपने फर्स्ट पेज पे लिखना ही है, लेकिन रोल नंबर, पेपर कोड और पेज नंबर ये आपने हर शीट पे लिखना है। ये तो फर्स्ट शीट पे लिखना है, लेकिन रोल नंबर, पेपर कोड और पेज नंबर पहले से ही वहाँ पे कॉलम्स बने हुए हैं, आपने हर शीट मतलब ट्वेंटी शीट्स है ना, आपने ये फर्स्ट शीट पे तो ये है, बाकी नाइनटीन शीट्स पे भी रोल नंबर, पेपर कोड और पेज नंबर लिखना है। At each page of the sheet used, the candidate must ensure that he she has put his her signature on each page of the answer sheet used by him her. तो हर पेज पे देखो, ये तो आपके पास फर्स्ट पेज पे ही रहने वाला है, लेकिन जो आपके पास बाकी पेजेस हैं वहाँ पे आपको roll number, paper code, page number and signature हर एक शीट पे, ये चारों चीज़ें तो आपको ट्वेंटी की ट्वेंटी शीट्स पे मिलने वाली हैं, ये सिर्फ फर्स्ट शीट पे होगी, इस बात का ध्यान रखना। आपने ट्वेंटी के ट्वेंटी पेजेस पे साइन करने हैं, ठीक है। आगे देखो, answer sheet without signature the candidate will not be evaluated. अगर आपने साइन करना भूल गए तो वो आपकी चेक नहीं होगी शीट, तो साइन तो पहले ही कर देना। मैं आपको बहुत ईजी सा तरीका बताती हूँ। आप पहले ही पेपर स्टार्ट हो रहा है, है ना, आपको पता है इस दिन पेपर है, क्वेश्चन पेपर आने में अभी पाँच मिनट है, दो मिनट है, तो आप पहले ही शीट्स पे सिग्नेचर कर लो, उन पे रोल नंबर्स, पेपर कोड पहले ही डाल के रख दो, आपका टाइम सेव हो जाएगा, ठीक है। आगे देखो, he she will be required to complete all processing will save the PDF file by using this. आप कोई भी यूज़ कर सकते हो, माइक्रोसॉफ्ट, एडोब स्कैन, या एडोब स्कैन मैंने पर्सनली भी यूज़ किया हुआ है, इससे जल्दी हो जाता है। बाकी आप देख लेना, with file name as is a roll number. तो आपने क्या करना है, आपने इनसे किसी भी किसी भी ऐप से आप बना लेना पीडीएफ, उस फाइल नेम में क्या करना है, रोल नंबर डालना है, file name as his her roll number. जो फाइल का नेम है उसमें आपने, जैसे फाइल का नेम बनाते हैं हम कोई भी पीडीएफ बनाते हैं तो उसमें अपना क्या बनाना है, रोल नंबर ही आपने फाइल का नेम रखना है, ठीक है। आगे देखिए, the candidate will submit the soft copy. जो आपकी सॉफ्ट कॉपी मीन्स जो पीडीएफ है वो आपने आंसर बुक करनी है, किसके थ्रू, गूगल फॉर्म के थ्रू करनी है, टू द कंसर्न डिपार्टमेंट. वो आपको बताएंगे किसको करनी है, कितने, विद इन इसने थ्री आवर्स फिफ्टीन मिनट्स के अंदर अंदर आपने सबमिट कर देनी है। फ्रॉम कमेंसमेंट ऑफ एग्जामिनेशन, मतलब जब आपका पेपर शुरू हुआ है उसके तीन घंटे पंद्रह मिनट से पहले, मतलब तीन घंटे पंद्रह मिनट तक आपने अपने पीडीएफ सेंड कर देनी है। While sending the PDF answer book through Google Form, the candidate will ensure that he she has also enclosed his roll number slip along with the answer sheet. ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है। आप देखो जितने भी पेजेस भरे हैं, सपोज करो मैं मान के चल रही हूँ आपने ट्वेंटी के ट्वेंटी पेजेस भर दिए, उसके बाद जो आपने बिल्कुल फ्रंट पेज रखना है ना पीडीएफ का, वो आपका जो आपको मिलेगा ना एडमिट कार्ड है ना, वो वाला पेज आपका फ्रंट शीट होनी चाहिए। बाकी ट्वेंटी शीट्स तो होंगी पीडीएफ में, लेकिन जो फर्स्ट पेज है पीडीएफ में वो क्या होगा, एडमिट कार्ड होगा। तो ये भी एक अच्छा काम है। तो ये भी आप बहुत ईजी वे बता रही हूँ, जब आपको पता है कि पीडीएफ आप पहले ही रेडी रखो, तैयार रखो, जिसमें आप पहले ही एडमिट कार्ड का स्क्रीनशॉट डाल के रखो, ठीक है। तो जब आप पीडीएफ बनाओगे एग्जाम करने के बाद, तो उससे क्या होगा, उसी सेम पीडीएफ में आप अपने पेजेस ऐड कर देना। तो एडमिट कार्ड भी आप पहले ही, पेपर शुरू होने से पहले ही ऐसी एक पीडीएफ तैयार रखो जिसमें एडमिट कार्ड है, बाकी पेजेस बाद में इसी वाली पीडीएफ में ऐड कर देना, तो आपका टाइम सेव हो जाएगा। मैं आराम से भी डिस्कस करूंगी, लेकिन मैं साथ साथ जो चीज़ें मुझे देख के याद आ रही है मैं आपको बता रही हूँ कि आप ऐसे कर सकते हो, बहुत ईजिली हो जाता है पेपर, कोई इतना वो नहीं है। मैं आपको एंड में जस्ट शॉर्ट में बता दूंगी कैसे क्या करना है, लेकिन एक बार इंस्ट्रक्शंस प्रॉपरली पढ़ लो, ठीक है। वाइल सेंडिंग, ये हो गया answer sheet receive late will not be accepted, कि अगर आपकी लेट आप भेजते हो तो वो एक्सेप्ट नहीं करेंगे, ठीक है। While sending the answer book the candidate will write his roll number, अपना roll number, nomenclature, code number, वो गूगल फॉर्म के फॉर्म में आपको कॉलम्स दिए होंगे, आपको फिल करने हैं, उस टाइम आपको पता लग जाएगा कहाँ फिल करने हैं, ठीक है। आगे देखिए, आगे क्या कह रहे हैं, वाइल अटेम्प्टिंग द एग्जामिनेशन, जब आप अटेम्प्ट कर रहे हैं एग्जामिनेशन को through pen and paper, the candidate will make themselves available to sit in the front of webcam running through Google Meet for the full duration of paper at the place of examination. जब आपका पेपर हो रहा है, आपका कैमरा ऑन रहना चाहिए, वेबकैम, फोन के थ्रू, गूगल मीट के थ्रू, आप कैसे भी हो, कैमरा आपका ऑन रहना चाहिए जब आप पेपर दे रहे हो। The position of the webcam has to be adjust in such a way that the full view of the candidate attempting the paper is visible to the invigilator. Means आपका ऐसे होना चाहिए कैमरा, ये नहीं इधर दिखा रहे हो, फैन दिखा रहे हो, पीछे कर्टन्स दिखा रहे हो, ऐसे नहीं करना। आपको प्रॉपर पेपर दे रहे हो आप, उनको दिखना चाहिए कि आप प्रॉपर पेपर दे रहे हो बैठ के, ठीक है। The candidate will put his her microphone on in off mode during the Google Meet except the webcam. मतलब आपने अपना जो माइक्रोफोन है वो ऑफ रखना है, लेकिन आपने कैमरा ऑन करके उनके सामने बैठना है, ठीक है। हाँ जी, नेक्स्ट देखो, the candidate while attempting the paper, ऐसा हो सकता है कि जब आप पेपर दे रहे हो आपको व्हाट्सएप वीडियो कॉल आ जाए from the invigilator during the course of the examination. ऐसे भी हो सकता है कि आपको कैमरे में देख लिया, उनको कुछ गड़बड़ लगी तो आपको व्हाट्सएप वीडियो कॉल वो करके देख सकते हैं कि आप सब कुछ ओके चल रहा है कि नहीं चल रहा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, in case any students does not have mobile phone. अब उन बच्चों की बात करते हैं जिनके पास नेटवर्क इशू है, उन्हें लगता है कि नेट नहीं चल पाएगा या फिर मोबाइल फोन्स नहीं है, उनके लिए भी देखो क्या है। In case any student does not have mobile phone और facing network problem etcetera, request the chairperson, वो अपने प्रिंसिपल को कह सकते हैं कि college well in time to appear in offline mode, कि अगर वो ऑफलाइन कॉलेज आके पेपर देना चाहें वो बच्चे दे सकते हैं जिनके पास फ़ोन नहीं है, जिनके पास नेटवर्क प्रॉब्लम है। In that case he she can seek help from his parent, department, institute, college. The concerned chairperson will make necessary arrangement for physical examination, will provide printed copy of question paper. तो ये सारी कॉलेज की रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी कि क्वेश्चन पेपर नॉर्मली जैसे आपको मिलता है वो दे, कोविड नाइन्टीन के सारी चीज़ों को ध्यान रखते हुए, मीन्स डिस्टेंसिंग रखते हुए पेपर हो जाएगा। देखो while conducting the examination clear है चीज़, मतलब जिनके पास नहीं है, फ़ोन्स नहीं है या फिर नेटवर्क इश्यूज़ हैं, मतलब यहाँ पे नेट इतना प्रॉपर नहीं चलता, तो वो कॉलेज आके भी पेपर दे सकते हैं रिक्वेस्ट करके। पहले ये नहीं सीधा कॉल पेपर वाले दिन जा रहे हो कॉलेज में तो कॉलेज आके दे रहा हूँ, उनसे बात करके वो कॉलेज आके भी पेपर दे सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखो, the candidate will not write his mobile number. Mobile number नहीं लगना, नहीं तो यूएमसी बन जाएगी, फिर परेशान हो जाओगे। मोबाइल नंबर कहीं नहीं लिखना, कॉलेज में ध्यान रखना है, कहीं पर भी अपना मोबाइल नंबर नहीं देना है, ठीक है। While attempting the paper the candidate will use blue black pen only. Attempt करते हुए पेपर सिर्फ ब्लू और ब्लैक पेन का यूज़ कर सकते हैं, बाकी ये आप सबके लिए नहीं है। यहीं तक मैंने 18 पॉइंट्स करवाने थे, आई होप आपको क्लियर है। अब चलते हैं शॉर्ट में, मैंने इतना सारा पढ़ाया, करना क्या है, देखो ध्यान से देखो। सबसे पहली चीज़, आपको क्वेश्चन पेपर कहाँ से आएगा, कॉलेज से मिलेगा, ठीक है जी, कॉलेज से पेपर आपको मिल जाएगा। फर्स्ट पॉइंट तो ये हो गया। सेकंड पॉइंट, क्वेश्चन पेपर मिल गया, आंसर शीट्स क्या होंगी, आप मार्केट से भी परचेस कर सकते हो, यूनिवर्सिटी के आपको Website पे भी मिल जाएंगी, आप प्रिंट आउट करवा सकते हो, या फिर कॉलेज वाले आपको सैंपल दे देंगे, वो भी प्रिंट आउट करवा सकते हो, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। थर्ड, पेपर आपने ब्लू या फिर ब्लैक पेन से ही अटेम्प्ट करना है, ये चीज़ का ध्यान रखना है, ठीक है। पेपर अटेम्प्ट हो गया। फोर्थ, आप पीडीएफ बनानी है, पीडीएफ के जो ऐप्स हैं मैंने आपको बता दिए, एडोब स्कैन जो है मेरे को लगता है पर्सनली कि ठीक है, आप यूज़ कर सकते हो, मैंने भी यूज़ किया है, बहुत ईजिली बन सकते हैं। फिफ्थ, सबसे पहली शीट पे आपने एडमिट कार्ड, पीडीएफ की जो फर्स्ट होगी ना, वो एडमिट कार्ड पहले एग्जाम से पहले ही लगा के रखो। एडमिट कार्ड की ले लो स्क्रीनशॉट, पीडीएफ क्रिएट कर दो, फिर जब दोबारा पीडीएफ बनाओगे उसी में कंटिन्यू कर देना अपना अपनी शीट्स लगानी, ठीक है। सिक्स्थ है जो शीट्स हैं, अब शीट्स पे क्या ध्यान रखना है, जो फर्स्ट पे आपके पास है नेम, यूनिवर्सिटी रोल नंबर, ये सब लिखना है। बाकी जो 19 शीट है सब पे सिग्नेचर होने चाहिए। फर्स्ट शीट पे भी होगा, 20 की 20 शीट्स पे आपके पास सिग्नेचर होने चाहिए। पेपर कोड, रोल नंबर बाकी की 19 शीट्स पे भी लिखना है। जब आप शीट्स परचेज करोगे वहाँ ऑलरेडी कॉलम बने होंगे तो आप नहीं भूलोगे, पर पेपर से पहले भी अगर आप 10-15 मिनट्स पहले ये काम करके रख लेते हो तो काम बच जाता है। रोल नंबर लिख लिया, सिग्नेचर कर लिया, पहले ही करके आप 10 मिनट्स पहले करके रख सकते हो, ठीक है। उसके बाद आपको ऐप के थ्रू आप पीडीएफ दोगे, जो भी गूगल फॉर्म का लिंक आपको दिया जाएगा उसके थ्रू आप अपना पेपर सबमिट कर दोगे, पेपर डन, पेपर खत्म। बस इतना सा काम है। ऑनलाइन इजी है, टीचर की ड्यूटी लगेगी, वेबकैम ऑन करके रखना है, उनको ऐसा नहीं लगना चाहिए कि कैसे पेपर दे रहे हैं, प्रॉपरली बैठ के पेपर देने हैं। So this was all about the online examination आपके कैसे होंगे। I hope आपका माइंड सेट हो गया होगा कि पेपर कैसे होने हैं, तैयारी कैसे करनी है। मैं फिर से बोल रही हूँ, मैथ्स एंड अकाउंट्स के पेपर की तैयारी बाकी सब्जेक्ट्स की भी करो, मैथ्स एंड अकाउंट्स का पेपर की तैयारी अच्छे से कर लो, क्योंकि इनकी स्टेटमेंट्स चेंज होंगी। अगर आपको मेथड्स नहीं आते तो आप ये क्वेश्चंस नहीं कर पाओगे। मैं नहीं चाहती किसी की भी री आए इस चक्कर में कि online exams हो रहे हैं, बहुत रिलैक्स्ड बैठे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। इनकी तैयारी अच्छे से कर लो, अदरवाइज देखो अगर 3 का 4 हुआ, ठीक है, 1 2 का 4 हुआ, आपका फोर टू का वन हो जाएगा पेपर में। मैं ऐसा नहीं चाहती हूँ, तो अच्छे से इनको पढ़ लेना, ठीक है। आई होप आपको ये हेल्प करा होगा, आपको एक माइंडसेट हुआ होगा कि कैसे पेपर होंगे, घबराने की जरूरत नहीं है। 90% चांसेस हैं कि आपके online exams होंगे। अगर online exams हुए तो ऐसे ही होंगे, थोड़ा बहुत चेंज आएगा, वो आपको मैं उस टाइम भी बताऊंगी, ठीक है। I hope you like this video, आपको मेरे एफर्ट्स अच्छे लगे। Video, if you like this video do like, share, comment and subscribe to my channel which is Dream Maths. Thank you so much for watching.